Hello and welcome guys, आप सभी का एक बार फिर से Expert Nursing Classes में स्वागत करते हैं। दोस्तों SGPGI की तरफ से नई भर्ती आ चुकी है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं इस भर्ती के अंदर क्या-क्या योग्यता रखी गई है, कब से इसका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, तो पूरी डिटेल से अपन इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। दोस्तों यदि आपने Expert Nursing Classes के चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों यदि आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं चैनल पर, तो दोस्तों आपको नीचे रेड कलर में इस प्रकार से सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद में आपको इस प्रकार से घंटी का निशान दिखाई देगा। इस घंटी पे जैसे क्लिक करेंगे इसमें तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल, पर्सनलाइज और नन। आपको ऑल पर प्रेस करना है। दोस्तों आपको चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के निशान को ऑल पर इसलिए प्रेस करना है ताकि यहाँ से आपको नर्सिंग की अपडेट मिल पाए। और भी दोस्तों बहुत सारी भर्तियाँ आ चुकी है जिनकी बात मैं इसी वीडियो के अंदर कर लेता हूँ। तो आपको सब्सक्राइब करने के बाद में आप इस लोगो पे जाके क्लिक कर सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप वीडियो वाले सेक्शन के अंदर यहाँ पे जाएंगे और वीडियो वाले सेक्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे ढेरों भर्तियाँ मिल जाएगी, जैसे कि जीएमसी चंडीगढ़ के द्वारा, जिपमेर की तरफ से भर्ती निकली हुई है, पटना एम्स के तरफ से भी भर्ती निकली हुई है परमानेंट, जिसकी लास्ट डेट 29 नवंबर रखी गई है। तो उससे पहले पहले आप अप्लाई कर दें इस भर्ती के अंदर। साथ में T H S T I की तरफ से भी यहाँ पे भर्ती निकली हुई है, T H S T I की तरफ से भी। और दोस्तों बहुत सारे टी एम सी की तरफ से, एम्स पटना की तरफ से और यहाँ पे सी एच ओ की भर्ती भी यहाँ पे निकली हुई है। तो जो भर्ती आपके अनुसार सूटेबल हो उस भर्ती के अंदर आप अपना ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर दें और अपना सिलेक्शन जल्दी से जल्दी प्राप्त करें। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं SGPGI की भर्ती के बारे में डिटेल से। तो दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ हम रिक्रूटमेंट सेक्शन के अंदर जा रहे हैं। रिक्रूटमेंट सेक्शन के जाने के बाद अपन इसका जो है इसका जो notification है उसको डाउनलोड कर लेते हैं और उसके अंदर क्या कुछ दिया गया है पूरी डिटेल से यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो ग्रुप बी एंड सी पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। रिक्रूटमेंट अपना जो notification है डाउनलोड हो चुका है। और दोस्तों सीधी भर्ती यहाँ पे रहने वाली है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, लेकिन परमानेंट पोस्ट है दोस्तों। और इसके अंदर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी होगा, ठीक है, एग्ज़ाम होगा इसके अंदर। और इसका जो ऑनलाइन आवेदन है आपका दिसंबर 2021 से स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट वीक के अंदर, इसमें जैसा कि बताया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट है W dot S G P J dot A C dot in. और कितनी भर्ती है क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। पोस्ट का नाम क्या रखा गया है और साथ में मैं न्यूज़पेपर की कटिंग भी आपको दिखाने वाला हूँ, जिसके अंदर बताया गया है कि नर्सिंग के अंदर जो पीजीआई की तरफ से और भी भर्तियाँ आ रही हैं उसकी भी बात करेंगे अपन वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं tutor college of nursing and college of nursing के अंदर जो ट्यूटर की भर्ती निकली हुई है, जिसके अंदर नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें टोटल आठ पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। लेवल टेन के अनुसार आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी ट्यूटर कॉलेज ऑफ नर्सिंग की तरफ से। और साथ में दोस्तों ये तो ट्यूटर कॉलेज ऑफ नर्सिंग की भर्ती है, इसके साथ में ही जो नर्सिंग ऑफिसर की भी भर्तियाँ आने वाली है उसकी भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बता देता हूँ उस पेपर की कटिंग में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं पीजीआई में 800 से ज़्यादा पदों पर जल्द भर्तियाँ होगी। तो दोस्तों पीजीआई की तरफ से 800 से ज़्यादा पदों पर जल्द ही भर्तियाँ होने वाली हैं और यहाँ पे जो कौन-कौन सी भर्तियाँ होने वाली है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। नर्स, टेक्नीशियन, लिपिक, सोशल वर्कर, स्टोर कीपर, रिसेप्शनिस्ट समेत कई अन्य पदों पर भर्ती होगी। लखनऊ का ये पेपर है और यहाँ पे जो पीजीआई के अंदर भर्ती की बात की गई है 800 से भी ज़्यादा पदों पे, और 800 से ज़्यादा पदों में से भी नर्सिंग की भर्ती की बात करें 650 जो है नर्सिंग के पद है यहाँ पे। तो इस वैकेंसी का notification भी आएगा तब हम आपको अलग से वीडियो में इन्फॉर्मेशन भी दे देंगे। अभी अपन बात करते हैं जो ऑलरेडी notification आया हुआ है उसके बारे में। तो दोस्तों जो ट्यूटर है उसकी भर्ती आ रखी है, आठ पोस्ट है इसके अंदर टोटल, और भी बहुत सारी पोस्ट है, फिजियोथेरेपिस्ट, फार्मासिस्ट वगैरह। तो आप अपने वीडियो, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि जो भी कैंडिडेट्स हैं वो अपना फॉर्म अप्लाई कर दें। और दोस्तों इसके अंदर ये भी बताया गया कि जिन्होंने यदि पहले SGPGI का फॉर्म फिल कर रखा है तो उनको वापस से नए सिरे से फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। खाली उनको जो उन्होंने एप्लीकेशन फ़ीस जमा कराई थी उस एप्लीकेशन फ़ीस को की जो स्लिप होगी उसकी उसको अपलोड करना होगा, ठीक है। तो अब चलते हैं अपन नीचे की तरफ दोस्तों, और यहाँ पे S G P J dot A C dot in पे जा कर के आप इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। दिसंबर के माह में इसका जो है ऑनलाइन लिंक अवेलेबल हो जाएगी आपको अप्लाई करने की, जो कि संभावित तिथि बताई जा रही है। और इसके अंदर क्वालिफिकेशन की अपन बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं आप B S C nursing from recognise institution, university और रजिस्टर्ड नर्स एंड मिडवाइफ, और लिखा हुआ है यहाँ पे registered nurse and midwife with sister tutor diploma, and diploma वाले भी भर सकते हैं। मिनिमम तीन साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है। Teaching experience in nursing after obtaining the B S C nursing qualification, यानी दोस्तों यहाँ पे बी एस सी नर्सिंग और पोस्ट बी एस सी नर्सिंग दोनों के अनुसार यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और तीन साल के यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उदास होने की ज़रूरत नहीं है, पीजीआई की तरफ से नर्सिंग ऑफिसर की अलग से भर्तियाँ भी आ रही है और उसकी अपडेट भी जल्द ही आपको Expert Nursing Classes के माध्यम से मिलेगी। इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा उसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के निशान को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही अपडेट मिले हम आपको अपडेट कर सकें।
यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस की अपन बात करें तो ग्रुप बी एंड सी के लिए जो एप्लीकेशन फ़ीस है वन थाउजेंड है और जो रिजर्व कैटेगरी के लिए छः सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस रखी गई है। और एज क्वालिफिकेशन यहाँ पे दे सक, देख सकते हैं मैक्सिमम फोर्टी ईयर्स तक के एज जो कैंडिडेट्स हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और इसके अंदर आपका सीबीटी टेस्ट होगा एंड कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पे होने वाला है। दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, हंड्रेड मार्क्स क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये एग्जाम पैटर्न में बता रहा हूँ कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जो सिक्सटी मार्क्स के जो क्वेश्चन है वो आपके नर्सिंग सब्जेक्ट से होंगे और दस मार्क्स के इंग्लिश से, दस मार्क्स जनरल नॉलेज, दस मार्क्स रीजनिंग, दस मार्क्स मैथमेटिकल एप्टीट्यूड से आपको पूछे जाएंगे यहाँ पे। तो बिल्कुल एग्ज़ाम भी होगा यहाँ पे। मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स यहाँ दे रखे हैं जनरल डब्ल्यू ओ बी सी के फोर्टी परसेंट और एस सी एस टी के फोर्टी फाइव परसेंट जो है क्वालिफाइंग मार्क्स है और वन थर्ड इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग भी होगी। और ये इसका एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है SGPGI का। तो दोस्तों साथ में स्किल टेस्ट के बारे में भी बता रखा है कि यहाँ पे स्किल टेस्ट भी कौन-कौन सी पोस्ट के लिए रखा गया है, तो अपन देख लेते हैं। बट दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि स्किल टेस्ट के अंदर कहीं भी जो नर्सिंग की पोस्ट का जिक्र नहीं है, इसलिए संभावना यही है कि इसके अंदर स्किल टेस्ट ना हो। ठीक है, तो ये मैंने आपको यहाँ पे पूरी जानकारी यहाँ पे दे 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 दी है। और यदि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें और यदि चैनल पे नए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, घंटे के निशान को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर लें। और जल्द ही पीजीआई के अंदर 800 से भी ज़्यादा और भी भर्तियां आ रही है, तो उनकी अपडेट भी जल्द ही आपको Expert Nursing Classes के माध्यम से मिलेगी। और इस भर्ती के अंदर जिन्होंने पहले अप्लाई किया था उनको भी वापस से अप्लाई करना पड़ेगा, खाली एप्लीकेशन फ़ीस उनकी नहीं लगेगी। जो उन्होंने पहले एप्लीकेशन फ़ीस जमा कराई थी उसकी जो स्लिप है यदि आप लगा देंगे, अपलोड कर देंगे तो कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी। और दिसंबर के अंदर इसका जो है जो लिंक है ऑनलाइन लिंक वो अवेलेबल आपको हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।